Hey guys, welcome back to chill medicos. तो यार respiratory system में आज अपन पढ़ेंगे transport of oxygen, ठीक है, कि ऑक्सीजन है उसका कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। मेनली तो अपन पढ़ने वाले हैं कि एल्वियोली से कहाँ tissue की ओर कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, ठीक है। तो आपको पता होगा कि यार अपने को एल्वियोली से अगर tissue तक ले जाना है तो ट्रांसपोर्ट करने के लिए अपने को एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, ऑक्सीजन को ले जाने के लिए। तो मीडियम क्या होगा? ब्लड, ठीक है। अब ब्लड में भी एक कैरियर की ज़रूरत पड़ेगी जो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को उठा के tissue तक फेंकेगा, ठीक है। तो उसमें अपने को क्या ज़रूरत पड़ने वाली है? अपने को hemoglobin की ज़रूरत पड़ती है उसमें, ठीक है। तो ये तो अपने होगा इसकी बात। तो पहले मैं आपको इसको कुछ बता देता हूँ, ठीक है, कैसे इसका ट्रांसपोर्ट होता है, फिर उसके बाद अपन थ्योरी पढ़ेंगे, ठीक है, जनरली। तो अब यहाँ पे आप देखिए क्या है कि मैं ये अपनी क्या है, एयर है, ठीक है, एयर में पड़ी हुई है अपनी ऑक्सीजन, ठीक है। तो ऑक्सीजन का यहाँ पे पार्शियल प्रेशर कितना होता है बेटा? पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 होता है अपना यहाँ पे 159 mmHg, ठीक है। ये हो गया अपना इसका पार्शियल प्रेशर। अब मैंने यहाँ पे क्या कर दी, एक ड्रॉ कर दी अपनी एल्वियोली, ठीक है। अब क्या होगा, एल्वियोली के अंदर जो अपना प्रेशर होता है वो कितना होता है? पार्शियल प्रेशर ऑफ O2 कितना होता है? 102 mmHg, ठीक है, सिंपल। तो अब क्या होगा, आपको पता है कि हमेशा कहाँ से कहाँ जाती है gas, high pressure to low pressure, ठीक है, समझ में आ गया। तो जी लो प्रेशर क्रिएट कैसे होता है एल्वियोली में? आपको पता है कि अपनी जो इंस्पिरेशन होता है बेटा वो एक्टिव प्रोसेस होती है। तो क्या करेगा, तो लंग्स अपने जो थोरेसिक केज की बात करते हो, थोरेसिक केज है उसके अंदर लंग्स भी होंगे, तो क्या है ये एक्सपांड करवाते हैं अपन एक्टिव प्रोसेस से, ठीक है। मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाएंगे और अपन थोरेसिक केज की क्या कैविटी की साइज इंक्रीज करते हैं, इस वजह से अंदर डेवलप्ड होता है क्या, नेगेटिव प्रेशर। उस नेगेटिव प्रेशर की वजह से क्या होता है, अपना जो यहाँ का प्रेशर होता है वो कम होकर कहाँ तक पहुँच जाता है, 102 mmHg alveoli के अंदर, ठीक है, 102 पे पहुँच जाता है। तो अब इस नेगेटिव प्रेशर की वजह से क्या होता है, जो बाहर जो ऑक्सीजन थी उसका पार्शियल प्रेशर 159 mmHg था, तो वो एंटर कर जाती है अपनी एल्वियोली के अंदर, ठीक है। तो ये तो कहाँ से हो गया अपना एयर से लेके, ठीक है, या इन्वायरमेंट से लेके अपनी एल्वियोली के अंदर कैसे ऑक्सीजन पहुंची, ठीक है, ये तो अपने को समझ आता है। अब इसके बाद अपने को क्या देखना है, अब इसके बाद अपने को देखना है कि एल्वियोली से कैपिलरीज में कैसे जाएगा, ठीक है, एल्वियोली से कैपिलरीज में कैसे जाएगा। तो मैं यहाँ पे आप एक चीज़ बता देता हूँ यार, ठीक है। तो अपनी क्या होती है, एक मेम्ब्रेन होती है यार, ठीक है, respiratory membrane. तो उसका पूछ लेते हैं कभी कभी, तो उसके बारे में बताता हूँ जनरल उसका स्ट्रक्चर क्या होता है। कि ये तो रेड सेल आपको दिख रहे हैं ना, ये हो जाएंगे अपने कौन से, एंडोथीलियम सेल, जो अपनी कैपिलरी यहाँ पे आ रही है ना, ये उसके सेल हो गए, ठीक है। फिर इसके जस्ट नीचे क्या होती है अपनी एक बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है, ये मैंने ब्लैक कलर से बेसमेंट मेम्ब्रेन ड्रॉ कर दी। फिर इसके बाद क्या होता है, इसके बाद इसके बीच में रहती है इंटरस्टिशियल स्पेस, ठीक है, बेसमेंट मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पे एक स्पेस रहती है जो खाली रहती है, ठीक है।
फिर इसके बाद क्या आता है, फिर इसके बाद एल्वियोली के एपिथेलियल सेल आएंगे, ठीक है। कलर चेंज कर लेते हैं, ये अपने एल्वियोली के एपिथेलियल सेल आ गए, ठीक है। फिर इसके बाद क्या आएगा बेटा, इसके ऊपर एक फ्लूइड रहता है, ठीक है, जो नॉर्मल फ्लूइड रहता है, जो सरफेस टेंशन रिड्यूस करवा देते हैं, ठीक है। और इसके जो फर्दर जो सबसे लास्ट में होता है वहाँ पे होता है अपना सरफेक्टेंट, ठीक है। सरफेक्टेंट को अपन कौन से कलर से बना दें, ब्लैक से ही बना देते हैं, ठीक है। तो जो लास्ट में अपना बचता है वो होता है अपना क्या, फ्लूइड सरफेक्टेंट, ठीक है। जो अपना सरफेक्टेंट रहता है वो हमने आपको पढ़ा दिया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर किसका है अपना, respiratory membrane का, ठीक है। तो इसको आप याद कर लेना इनकी सीक्वेंस में जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो ये अपनी क्या होती है, मेम्ब्रेन। तो अब क्या होता है, इसके इस साइड से अपने को इस साइड लेके क्या जानी है, ऑक्सीजन, ठीक है। ऑक्सीजन अपने को क्या है, ये अगर मैं बोल दूँ ये कैपिलरी है, ठीक है, और ये अपना क्या है, लंग्स है, ठीक है, एल्वियोली उसकी। तो अपने को ऑक्सीजन कैपिलरी के अंदर डालनी है और यहाँ से क्या CO2 निकाल के अपने को कैपिलरी से कहाँ डालनी है, लंग्स के अंदर, ठीक है। तो इसके लिए भी क्या होता है, जो यहाँ पे अपनी जो मेम्ब्रेन बन रही है respiratory membrane बेटा, इसमें भी क्या स्पेसेस होती हैं, ठीक है। उन स्पेस के थ्रू ये गैस का अपनी क्या करती हैं, डिफ्यूज़ करती हैं। तो अगर मैं बात करूं कि जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रही हैं कैपिलरी एंड एल्वियोली के बीच में, तो ये किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करेगी, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो एक तो भाई किस पे डिपेंड करेगी, पार्शियल प्रेशर ऑफ गैसेस, ठीक है। जितना ज़्यादा पार्शियल प्रेशर डिफरेंस होगा, ठीक है, दोनों के अक्रॉस, उतने ज़्यादा गैस का डिफ्यूज़ करेंगी। सेकंड, अगर मैं respiratory membrane की बेटा थिकनेस कम कर देता हूँ, रिड्यूस कर दी मैंने, तो क्या होगा, तो भी गैस क्या जल्दी जल्दी क्या डिफ्यूज़ कर जाएंगी, ठीक है। तो एक इसके फैक्टर्स होते हैं जिसके थ्रू क्या मतलब कि अगर रेस्पिरेटरी गैस का एक्सचेंज ज़्यादा हो रहा है या कम हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप इस डायग्राम में कि यहाँ पे क्या अपना बीच में एल्वियोली दे रखी है ये वाली, ठीक है, और इसके बाद यहाँ पे अपना क्या जो आपको इतना वाला दिख रहा है ये तो अपना हार्ट का पोर्शन हो गया, ठीक है। इसके बाद जो ऊपर वाला बच रहा है ये सारा का सारा कौन सा सर्कुलेशन, अपना पल्मोनरी सर्कुलेशन, और ये हार्ट की पोजीशन के नीचे वाला है अपना सिस्टमेटिक सर्कुलेशन, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पे अपनी जो ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर कितना होता है वीनस एंड में, तो वीनस एंड में होता है अपना 104 mmHg, जो कि partial pressure of the alveoli से काफ़ी ज़्यादा है, 2 mm ज़्यादा है। तो क्या होगा, एल्वियोली से अपनी ऑक्सीजन उठेगी और कहाँ पे आ जाएगी, वीनस एंड पे, ठीक है, पल्मोनरी सर्कुलेशन में, और फर्दर आगे जाके वो टिश्यू तक चली जाती है। तो ये सिंपल डायग्राम, इसको आप एक बार देख लेना अच्छे से, ठीक है, क्योंकि मेरे बताने से सिर्फ आपको समझ में आएगा, लेकिन इसमें आपको वैल्यूज़ याद करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ आप थोड़ी देख लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, जो आपको मेन चीज़ बतानी है, मुझे पढ़ानी है, वो पढ़ाता हूँ अब मैं, ठीक है। Transport of oxygen, ठीक है। तो अपन को ऑक्सीजन कहाँ से पढ़नी है, एल्वियोली से लेकर टिश्यू तक कैसे पहुँच रही है, ठीक है। तो ये यार ये दो फॉर्म में ट्रांसफ़र हो सकती है, ठीक है। कितने फॉर्म में कर सकती है, दो फॉर्म में, ठीक है।
इसका पहला फॉर्म क्या हो सकता है, सिंपल फिजिकल, ठीक है, सिंपल फिजिकल सॉल्यूशन के फॉर्म में क्या कर सकती है, एक तो ट्रांसपोर्ट हो सकती है और सेकंड क्या, कंबाइंड विथ हीमोग्लोबिन, दो टाइप से हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ गैस दे रखी है अपने को आर्टेरियल एंड वीनस ब्लड में, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ऑक्सीजन की बात करेंगे नॉर्मली, ठीक है। जो पार्शियल प्रेशर होता है ऑक्सीजन का, ठीक है, यहाँ पे गौर से देखना, ठीक है, जो पार्शियल प्रेशर होता है यहाँ पे ऑक्सीजन का, तो यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए, वो कितना है आर्टेरियल ब्लड में 95, ठीक है, ऑक्सीजन का, और इसमें वीनस ब्लड में कितना है 40, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है यहाँ पे पार्शियल प्रेशर। और अगर इसकी मैं कंटेंट की बात करूँ कि अगर 100 ml में इसकी कितनी परसेंटेज होगी, ठीक है, अगर मैं बात करूँ ऐसे कि आपके पास 100 ml blood है, ठीक है, तो 100 ml blood में कितने ml oxygen होगी, ठीक है। तो अगर आर्टेरियल ब्लड की बात करते हैं तो आपको पता है कि आर्टेरियल ब्लड होता है वो अपना क्या ऑक्सीजन लेके आता है, ठीक है। अगर वो ऑक्सीजन लेके आता है एल्वियोली से तो वहाँ पे तो ऑफकोर्स यार ऑक्सीजन ज़्यादा ही होगी, ठीक है। तो वहाँ पे होती है 19 ml, ठीक है, पर 100 ml of the blood, ठीक है, इतना अपने को समझ आ गया। और जो वीनस ब्लड होता है बेटा उसमें क्या होता है, उसमें अपनी ऑक्सीजन टिश्यू ने यूज़ कर ली तो वहाँ पे ऑक्सीजन का कंटेंट ब्लड में रिड्यूस होना चाहिए, ठीक है। तो कितना रिड्यूस हो गया यहाँ पे 5%, 5% मतलब क्या 5 ml reduce हो गया कितने 100 ml में से, ठीक है। तो कितने बचा अपने पास 14 ml, ठीक है। तो अब आपसे आपको क्या समझ में आ रहा है, आपको आर्टेरियल ब्लड में 19 दिख रहा है और वीनस ब्लड में 14 दिख रहा है, मतलब जो कि ऑक्सीजन की डिलीवरी हुई है टिश्यू के लिए वो कितनी हुई है, सिर्फ 5 ml पर 100 ml of the blood. अगर 100 ml of the blood आ रहा है तो उसमें सिर्फ 5% या फिर 5 ml जो ऑक्सीजन का कंटेंट था वो अपने टिश्यू के पास गया है, बाकी 14% क्या वापस वीनस ब्लड से अपना लंग्स की ओर आ गया, ठीक है, सिंपल। आगे बात करते हैं अपन सिंपल सॉल्यूशन के फॉर्म में जो ट्रांसफर होती है उसके बारे में देखते हैं। Oxygen dissolve in water of the plasma, जो प्लाज्मा का वाटर कंटेंट होता है उसके साथ ये डिसॉल्व करती है and transports in the physical form, physical form में ट्रांसपोर्ट होती है, एक चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर मैं 100 ml of plasma की बात कर रहा हूँ तो वो कितना ले जाएगा, सिर्फ 0.3 ml of the oxygen, ठीक है। 0.3 ml oxygen ले जाने के लिए 100 ml of plasma की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। Because for the poor solubility of oxygen in the water content of the plasma, यहाँ पे क्या इसकी पुअर सॉल्युबिलिटी है इसलिए 100 ml में कितना 0.3 ml ही ले जा पा रहा है, ठीक है। तो importance during the condition like the muscular exercise to meets the excess demand of the oxygen by the tissue. क्या होता है, जब आप कोई भी एक्सरसाइज कर रहे हो तो क्या होता है उस टाइम पे आपकी बॉडी को ना काफ़ी नीड होती है ऑक्सीजन की, तो हीमोग्लोबिन तो जो ले जा रहा है तो वो तो ले ही जा रहा है, ठीक है, लेकिन अगर उसके साइड में अगर आपको वाटर के सॉल्युबल फॉर्म में आपको अगर ऑक्सीजन मिल रही है, ट्रांसपोर्ट हो रही, तो वो कहीं ना कहीं आपकी हेल्प करेगी, ठीक है। तो वहाँ पे अपने को उसका बेनिफिट देखने को मिल जाता है।
कॉम्बिनेशन विथ हीमोग्लोबिन देखते हैं क्या होता है। ऑक्सीजन कंबाइंड विथ हीमोग्लोबिन, ठीक है, in blood and transport as a oxyhemoglobin, ठीक है, oxyhemoglobin, ठीक है, वहाँ पे oxyhemoglobin का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Maximum amount 97% of the O2 transport. क्या होता है कि जो 97% transport होता है ऑक्सीजन का वो अपना हीमोग्लोबिन से कंबाइन होकर ही होता है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑक्सीजनेशन ऑफ हीमोग्लोबिन। यहाँ पे बात कौन सी हो रही, ऑक्सीजनेशन, ठीक है। यहाँ पे ऑक्सीडेशन की बात नहीं हो रही बेटा, किसकी हो रही, ऑक्सीजनेशन। मतलब कि यहाँ पे जो अपनी ऑक्सीजन है ना वो ऑक्सीडाइज होगी ना रिड्यूस होगी, कुछ नहीं होगी। यहाँ पे सिर्फ ऑक्सीजनेशन हो रहा है, मतलब कि हीमोग्लोबिन के साथ अपनी ऑक्सीजन सिर्फ कंबाइन कर रही है, ठीक है, कंबाइन कर रही, कोई रिएक्शन नहीं कर रही है, ठीक है। आगे देखते हैं, oxygen combines with the haemoglobin only a physical combination. यहाँ पे फिजिकल कॉम्बिनेशन हो रहा है। फिजिकल मतलब क्या, ऐसे ये देखिए, अगर ये मेरा हीमोग्लोबिन है, ठीक है, और ये मेरी ऑक्सीजन है, सिर्फ इसके साथ एक कंबाइन कर गई, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसका कोई भी रिएक्शन नहीं हुआ हीमोग्लोबिन के साथ, ठीक है। तो ऑक्सीजनेशन not oxidation, ठीक है, यहाँ पे ऑक्सीजनेशन हो रहा है, यहाँ पे ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है, ठीक है। और radially release from the haemoglobin, और रेडियली क्या है वो रिलीज कर जाता है हीमोग्लोबिन से, ठीक है, फिजिकली कंबाइन करता है और रेडियली रिलीज हो जाता है। आगे बात करते हैं, oxygen combine with the iron, ठीक है, in haem part of the haemoglobin. क्या होता है, आपने हीमोग्लोबिन पढ़ाया मैंने आपको, ठीक है, अभी तक तो biochemistry में ही पढ़ाया है, तो ऐसे मैं बताऊं आपको, ये पूरा हीम का मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो इसमें क्या होंगे, चार होंगे, ठीक है। यहाँ पे मान चलो एक हीमोग्लोबिन है अपना, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होते हैं, चार आयरन के मॉलिक्यूल होते हैं, ठीक है, +2 स्टेट में, एक यहाँ हो जाएगा, एक यहाँ हो जाएगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, ठीक है। अब ये फेरस फॉर्म में, ठीक है, +2 फॉर्म में। अब क्या होगा, इनके साथ क्या करेगी, ऑक्सीजन कंबाइन, ठीक है। तो क्या होता है, हर एक कॉर्नर पे जाके एक एक O2 लग जाती है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पे कितने, 8 ऑक्सीजन के एटम लगते हैं, ठीक है। और अगर बोलूँ एक और टर्म में तो यहाँ पे 4 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल लगते हैं, 4 मॉलिक्यूल और 8 एटम ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, कंबाइन होते हैं। तो ये तो सिंपल बात हो गई। आगे बढ़ते हैं, each molecule of the haemoglobin contains 4 atom of the iron, अपने को पता है iron present in the ferrous form, S form मतलब +2 एक, और फेरिक मतलब +3, ठीक है। तो each iron atoms combine with 1 molecule of oxygen, मतलब ईच एटम मतलब हर एक एटम ऑक्सीजन के एक मॉलिक्यूल के साथ क्या करेगा, कंबाइन करेगा, या फिर 2 एटम ऑफ ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करेगा, ठीक है। After combination iron remains in the ferrous form only. अगर कॉम्बिनेशन हो गया तो उसके बाद जो आयरन का फॉर्म था वो कौन सा रहता है, फेरस में रहता है, ठीक है, फेरस फॉर्म में ही रहता है, मतलब +2 में रहेगा, +3 में नहीं जाएगा, ठीक है। That's why called oxygenation, इसलिए उसको ऑक्सीजनेशन बोलते हैं, ना कि ऑक्सीडेशन, ठीक है।
अब बात करते हैं अपन ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी की, ठीक है। ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी क्या होती है? अब सिंपल देखिए यार, अपना हीमोग्लोबिन है, ठीक है। तो हीमोग्लोबिन अगर मैं बात करूं कि 1 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन की, तो 1 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन अपनी कितनी ऑक्सीजन को कैरी कर पा रहा है, ठीक है, कितनी ऑक्सीजन को कैरी कर पा रहा है, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पे 1.34 ml, ठीक है, ऑक्सीजन कैरी करता है 1 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन, ठीक है। अगर 1 ग्राम हीमोग्लोबिन 1.34 ml carry कर रहा है, ये उसकी क्या होगी, ऑक्सीजन कैरिंग वो कैपेसिटी, ठीक है। अब oxygen carrying capacity of blood, अब ब्लड की देखते हैं, हीमोग्लोबिन की अपन ने देख ली कि अगर मैं बोलूँ कि 1 ग्राम अपने पास क्या है, हीमोग्लोबिन है, ठीक है, तो कितना करेगा, 1.34 ml of O2, ठीक है। ये तो किसकी हो गई, हीमोग्लोबिन की। अब देखते हैं ब्लड की, ठीक है। तो amount of oxygen transport by blood, ठीक है, मतलब कि जितने अमाउंट में oxygen transport हो रही ब्लड से, ठीक है। नॉर्मल हीमोग्लोबिन कितना होता है अपना, 15 ग्राम परसेंटेज। ग्राम परसेंटेज का मतलब क्या होता है, इसका मतलब बेटा ये होता है कि यहाँ पे बताता हूँ कि अगर आपके पास 100 ml of blood है, ठीक है, तो उसके अंदर आपका 15 ग्राम क्या होगा, हीमोग्लोबिन होगा। परसेंट मतलब 100 में से ही निकालते हैं ना परसेंट, तो 100 ग्राम ब्लड में आपके पास 15 ग्राम क्या होगा, हीमोग्लोबिन होगा। अपने को क्या पता था, अपने को एक चीज़ पता थी कि जो हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी थी वो कितनी थी, कि 1 ग्राम हीमोग्लोबिन में अपनी 1.34 ml of oxygen क्या कैरी करता था, तो 15 ग्राम में कितना करेगा, कैलकुलेट करो, ठीक है। कैलकुलेशन के बाद अपना जो आंसर निकलता है वो आता है अपना 20.1 ml of oxygen is carry out in the 100 ml of blood. अपने को ये पता था कि 100 ml में 15 ग्राम क्या हीमोग्लोबिन होता है और 1 ग्राम हीमोग्लोबिन क्या 1.32 करता है ml of oxygen carry. तो 15 ग्राम हीमोग्लोबिन अपनी कितनी करेगा, अपनी 20.1 ml, ठीक है, और 15 ग्राम अपना कितने में होता है, 100 ml of blood में, तो 100 ml of blood कितनी ऑक्सीजन कैरी करेगा, 20.1 ml of the oxygen. Simple है यार, ठीक है। तो यहाँ पे वही लिख रखा है मैंने, oxygen carrying capacity of haemoglobin 1.34 ml पर ग्राम, ठीक है। तो 15 ग्राम परसेंटेज ऑफ हीमोग्लोबिन, ठीक है, कैरी कितना करता है, 20.1 ml percentage of oxygen, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए, जो 15 ग्राम परसेंटेज ऑफ हीमोग्लोबिन होता है वो सिर्फ कैरी कितना करता है, 19 ml percent of oxygen. मतलब कि अपना होना कितना चाहिए था, 20.1, ठीक है, पर उसकी जगह कितना है, 19 ml, ठीक है, 19 ml percentage. तो इसका मतलब क्या है अपना, यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो 1.1 से क्या लैग कर रहा है। अगर जो अपन माने कि अपने ब्लड में 15 ग्राम हीमोग्लोबिन था तो भाई उसको तो 20.1 ml of oxygen carry करनी चाहिए थी, लेकिन उसने इतने ml carry नहीं की है, 19 ml की। तो मतलब अपना जो हीमोग्लोबिन था उसका पूरा सैचुरेशन नहीं हुआ है, ठीक है, मतलब पूरे हीमोग्लोबिन के साथ ऑक्सीजन कंबाइन नहीं है, मतलब कुछ हीमोग्लोबिन वहाँ पे फ्री होंगे, ठीक है, फ्री होंगे तो इसका मतलब क्या है कि जो ऑक्सीजन का सैचुरेशन होना था, ठीक है, वो कंप्लीट नहीं है। तो इसलिए बोलते हैं जो ऑक्सीजन का अपना सैचुरेशन होता है वो 95% या 97% तक ही होता है, हमेशा कंप्लीट नहीं होता है, ठीक है, because haemoglobin is not fully saturated with the oxygen, ठीक है, only for 95%। Saturation is the state or condition when hemoglobin is unstable to hold or carry any more oxygen। मतलब एक कंडीशन होती है जिस कंडीशन में कि हीमोग्लोबिन और ज़्यादा ऑक्सीजन को होल्ड नहीं कर सकता या फिर ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को एक्सेप्ट नहीं कर सकता, ठीक है। और जो सैचुरेशन होता है वो डिपेंड करता है अपना किस पे, partial pressure of the oxygen पे, ठीक है। सिंपल था बेटा, कोई ज़्यादा इसमें साइंस वाइंस नहीं लगी अपनी खतरनाक वाली, सिंपल था सारा का सारा कंसेप्ट। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। एग्जाम में आपको सेम टू सेम ऐसा ही लिखाना है, ठीक है। और जो मैंने आपको समझाया था उसको अच्छे से समझा करो यार, ठीक है। अब क्या करना है बेटा आपको अगर ऐसे लिखने आता है तो आपको इन्हीं सारी हेडिंग्स में लिख देना है, ठीक है। मैं मेन टॉपिक के साथ साथ आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी बता रहा हूँ कि आपके कंसेप्ट्स और क्लियर हों, ठीक है, कि आपका पूरा चैप्टर कवर हो जाए, बट जो इम्पोर्टेंट है वो तो हो ही, बट उसके साथ जो लेस इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो भी कवर हो जाए, अगर एग्जाम में आती हैं तो आप उनको हैंडल कर पाओ, ठीक है। बाकी अच्छे से पढ़ाई करो यार। Thank you for watching and keep।